अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, Amulya Ratan.
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत Amulya Ratan में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। परमपिता परमात्मा ज्योति बिंदु स्वरूप हैं, परंतु बिंदु होने के साथ साथ वह ज्ञान, गुण व शक्तियों के सिंधु भी हैं। वास्तव में देखा जाए तो सांसारिक ज्ञान हो या आध्यात्मिक ज्ञान, जीवन का ज्ञान हो या मृत्यु का ज्ञान, हर ज्ञान की पहली सीढ़ी बिंदु ही है। बिंदु के इस आध्यात्मिक महत्व को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 11 नवंबर 1981 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है बिंदु का महत्व। परमात्मा कहते हैं कि सभी बच्चों को बाप दादा सदा सहज योगी भव का वरदान दे रहे हैं। सिर्फ एक बिंदी को याद करो। सबसे सरल मात्रा बिंदी है, तो बाप दादा सिर्फ बिंदी का ही हिसाब बताते हैं। स्वयं भी बिंदु रूप बनो, याद भी बिंदु को करो और ड्रामा के हर दृश्य को जाने करने के बाद बिंदु की मात्रा लगा दो। एक बिंदु की मात्रा में आप, बाप और रचना सब आ जाता है।
बहुत सुंदर विधि है सहज योगी बनने की।
जी।
अगर कोई सहज योगी बनना चाहता है तो ये तीन बिंदियों का तिलक रोज लगा ले अपने मस्तक पर। एक तो मैं आत्मा बिंदी, बिंदु स्वरूप हूँ, ज्योति स्वरूप हूँ, मेरा बाबा भी वही बिंदु स्वरूप ज्योति स्वरूप है, और साथ साथ जो भी नाटक चल रहा है, पार्ट प्ले किया, पूरा हुआ, फुल स्टॉप, बिंदु लगाया। तो परमात्मा कहता है बिंदु लगाना कितना सहज है, बच्चा भी ऐसे पेंसिल रख दे तो बिंदु लग जाता है।
जी।
तो आप बच्चे अगर सिर्फ बिंदु को याद करो, मैं बिंदु हूँ, मेरा बाबा बिंदु है, ड्रामा की हर सीन जो भी चल रही है वो बिंदु है।
तो रचयिता, रचना, पूरा ज्ञान इसी एक बिंदु में समा जाएगा और ऐसी बिंदु स्वरूप में रहने वाली आत्मा सहज योगी बन जाएगी।
जी। परमात्मा कहते हैं कि तो जानना ही क्या है, बिंदु करना भी क्या है, बिंदु को याद। इसी बिंदु की मात्रा के महत्व को जान सदा सहज योगी बन सकते हो। कितना भी बड़ा विस्तार है, लेकिन समाया हुआ बिंदु में है। बीज बिंदु, उसी में सारा वृक्ष समाया हुआ है। आत्मा बिंदु, उसी में चौरासी जन्मों के संस्कार समाये हुए हैं। पाँच हजार वर्ष के ड्रामा को अब संगम के अंत में समाप्त कर रहे हो। अब ड्रामा का चक्र पूरा हुआ, अर्थात जो चक्र बीत चुका उसको फुल स्टॉप अर्थात बिंदी लगाए, बिंदी बन, अब घर जाना है।
वास्तव में कितना भी बड़ा विस्तार का झाड़ हो, वृक्ष हो, बिंदु रूप में उनका बीज है। बहुत छोटा सा बीज, जैसे बट वृक्ष है, बड़ का झाड़, कितना बड़ा विस्तार, और उस विस्तार का बीज क्या है?
जी।
बहुत छोटी बिंदु। तो परमात्मा कहते हैं जैसे एक बीज में इतना बड़ा विस्तार है वृक्ष का, ऐसी आत्मा बीज जो है उसके अंदर पूरे कल्प का पाँच हजार साल का रिकॉर्ड भरा हुआ है।
जी।
इस बात को अगर हम समझ जाते हैं कि अब संगम युग चल रहा है, सतयुग से लेकर के आत्मा ने जो कुछ पार्ट प्ले किया है, पूरा रिकॉर्ड पाँच हजार साल का उसके अंदर भरता गया। अभी बिंदु लगाओ, वापस घर चलना है बिंदु बन करके परमधाम। फिर जब आएंगे तो बिंदु बन करके इस सृष्टि पर आएंगे, फिर से नया पार्ट शुरू होगा।
बिल्कुल।
जो भरा हुआ रिकॉर्ड है आत्मा के अंदर वो फिर से रिले होना शुरू हो जाएगा।
हम्म।
अब इस गुहे पहेली को कि आत्मा एक ज्योति बिंदु बीज रूप है और उस बीज में पूरे ही कल्प का पाँच हजार साल का जो भी हमने खेल खेला, जो भी हमने नीचे ऊपर पार्ट प्ले किए, वो सब उसमें रिकॉर्ड है।
हम्म।
इतनी छोटी सी आत्मा के अंदर, लेकिन वो स्मृति तभी रहती है जब बीज से उसकी भेंट करते हैं।
बिल्कुल।
आत्मा एक बीज रूप है।
परमात्मा इसीलिए कहते हैं कि बिंदु के साथ बिंदु बनकर जाना है। घर भी सर्व बिंदुओं का घर है। संकल्प, कर्म, संस्कार सब मर्ज अर्थात बिंदी लगी हुई है। समाप्ति की मात्रा है ही बिंदु। सर्वगुण सर्वज्ञान के खजानों के सागर, लेकिन सागर भी है बिंदु।
परमात्मा जो सारे ज्ञान का भंडार है, जिसके पास सर्व शक्तियां हैं, इतना अथाह ज्ञान है, उसका रूप है ज्योति बिंदु।
तो परमात्मा कहता है उस बिंदु में इतना अथाह ज्ञान समाया हुआ है और जहाँ वो रहता है वहाँ जब आप आत्माएं जाएंगी अपने घर में, परमधाम घर में, तो न कोई कर्म है, न संकल्प है, न संस्कार है, सब मर्ज है आत्मा के अंदर। तो उसी मर्ज स्वरूप में अभी वापस घर चलना है।
जी।
इसलिए परमात्मा कहता है ज़्यादा विस्तार में नहीं जाओ। बहुत सारे संकल्प विकल्प जो चलते हैं उनका बहुत बड़ा झाड़ हमने क्रिएट किया है।
जी।
अभी जब वापस घर चलने का समय है तो सारे विस्तार को बीज में, बिंदु में संभालो, अपने संकल्पों को भी संभालो, कहीं भी हलचल के भी संकल्प ना हो, तब सहज रीति से इस शरीर से अलग होकर के घर जा सकेंगे।
बिल्कुल।
और जब घर में जाएंगे तो वहाँ कोई हलचल नहीं है, बिल्कुल शांति धाम उसका नाम है।
हम्म।
कहते हैं ब्रह्मांड, शांति धाम, मूल वतन, निर्वाण धाम, ये सब परम धाम घर के ही नाम है।
जी।
उस घर में जब आत्मा जाती है तो न संकल्प है, न कोई कर्म है, न कोई संस्कार है, बीज है।
बिल्कुल।
और फिर जब आती है तो उसी बीज से पूरा वृक्ष फिर संसार शुरू होता है।
परमात्मा कहते हैं कि संबंध और संपर्क में भी आओ तो सर्व के मस्तक में क्या चमक रहा है? बिंदु। सर्व कार्यकर्ता कौन है? बिंदु ही है ना। चाहे धरनी से चंद्रमा तक पहुंचे तो भी बिंदु पहुंचा। चाहे आप साइलेंस की शक्ति से तीन लोकों तक पहुंचते तो भी कौन पहुंचता? बिंदु। साइंस की शक्ति या साइलेंस की शक्ति, निर्माण करने की शक्ति व निर्वाण में जाने की शक्ति है तो बिंदु ना।
तो बिंदु के अंदर इतनी बड़ी शक्ति है, है आत्मा ही करने वाली, शरीर तो कुछ नहीं कर सकता।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं आज चांद में गए, मंगल ग्रह में जाने का प्रयास करें, कौन जा रहा है? शरीर तो है, शरीर आत्मा ने लिया है, लेकिन पहुंचती तो बिंदी है। और साइंस भी क्या है, बिंदु ही है। अगर उसके पूछा जाए क्या है लाइट, तो उसका क्या आकार देंगे?
हम्म।
जो हमने देखा इसको हम आकार दे रहे हैं, ये आकार नहीं है, वो तो बिंदु है, लाइट है, एनर्जी है एक।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कह रहे हैं जैसे साइंस की शक्ति एक एनर्जी बिंदु है, ऐसे ही साइलेंस की शक्ति भी एक बिंदु है।
जी।
उस बिंदु स्वरूप में स्थित हो जाओ तो सहज रीति से अपने घर जा सकते हो, परमधाम घर जा सकते हो, इस शरीर से उड़ सकते हो।
बिल्कुल।
क्योंकि शरीर का भान भारी है और जब तक शरीर भान से हम न्यारे नहीं हुए, बिंदु नहीं समझा, तब तक हम बुद्धि से भी वहाँ पहुँच नहीं सकते।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं साइंस के साधनों से जब उड़ते हैं तो भी बिंदु उड़ती, और साइलेंस में आत्मा बिंदु बन करके अपने घर में जाती है।
परमात्मा कहते हैं कि बीज से इतना सारा वृक्ष विस्तार को पाता, लेकिन विस्तार के बाद समाता किसमें है? बीज अर्थात बिंदु में। तो अनादि अविनाशी है ही बिंदु।
आप भी तीनों कालों की नॉलेज, तीनों लोकों की नॉलेज प्राप्त करते हो, लेकिन प्राप्त करने वाला कौन? बिंदु। आदि से अंत तक वैरायटी पार्ट बजाया, लेकिन पार्टधारी कौन? किसने पार्ट बजाया? बिंदु ने।
एक बहुत सुंदर स्मृति परमात्मा हम बच्चों को दिला रहे हैं। इतना सारा ज्ञान का विस्तार है, उस विस्तार को समझा किसने? बिंदु में ही समा गया सारा। आत्मा बिंदु है, वही सुनने वाली है, वही समझने वाली है, वही सोचने वाली है, वही करने वाली है। तो जितना उसने विस्तार बनाया, आखिर अंत में उसी बिंदु में सब समा गया।
बिल्कुल।
तो परमात्मा हम सबको ये अभ्यास करा रहे हैं कि अभी वापस घर चलने का समय है, तो जो भी विस्तार आपने किया है, अब बीज बोया, उससे बहुत बड़ा विस्तार वृक्ष बना, और वृक्ष का जब अंत आया तो उसमें बीज आ गया ऊपर, बीज आया, वृक्ष समाप्त हो गया। तो हम सबको ये परमात्मा कहते हैं, अभी इतना सारा विस्तार किया है पूरे कल्प के अंदर, अनेक संबंध, अनेक पदार्थ, अनेक वस्तुएं तैयार की, बहुत विस्तार कर लिया, तेरे मेरे का बहुत बड़ा विस्तार है। अभी अंत समय में इस विस्तार को संभालो, समेट लो और बिंदु बन जाओ, बिंदु बन करके मेरे घर आ जाओ।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं तो महत्व सारा बिंदु का है, और बिंदु को जाना तो सब कुछ जाना, सब कुछ पाया। बिंदु रूप में स्थित हो जो संकल्प करो, जो भावना रखो, जो बोल बोलो, जो कर्म करो, जैसे बिंदु महान है वैसे सर्व बातें महान हो जाती हैं, अर्थात स्वतः श्रेष्ठ हो जाती हैं।
ये भी एक सफलता की बहुत अच्छी विधि है कि हम जो भी संकल्प कर रहे हैं, बोल बोल रहे हैं, कर्म कर रहे हैं, अगर हम अपने बिंदु स्वरूप में स्थित होकर के करते हैं तो जो अभिमान की उसमें छाया है, देह और संबंधों की छाया, उससे हम मुक्त हो जाते हैं।
जी। हम्म। जी।
अपने आप को आत्मा निश्चय करके फिर हम संकल्प कर रहे हैं, बोल बोल रहे हैं, कर्म कर रहे हैं, तो वो कर्म नेचुरल श्रेष्ठ हो जाएगा, क्योंकि उसके अंदर देह अभिमान नहीं है।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि कोई भी कर्म करो, कुछ भी करो, उसमें सफलता अगर प्राप्त करनी है, श्रेष्ठता अगर लानी है, तो उसकी विधि यही है कि अपने आप को आत्मा निश्चय करके, बिंदु समझ करके फिर इन कर्मेंद्रियों से कर्म करो।
इसी तरह परमात्मा कहते हैं कि आत्मिक एनर्जी भी बिंदु है, जो स्थापना की एनर्जी है, और विनाशकारी भी एटॉमिक एनर्जी बिंदु है। विनाश भी बिंदु से होता, स्थापना भी बिंदु से होती।
सृष्टि चक्र के आदि में भी बिंदु बन उतरते हो और अंत में भी बिंदु बन जाते हो। तो आदि अंत का स्वरूप भी बिंदु हुआ, कितना सहज हो गया।
इतना सहज बिंदु बाप हमको बिंदु का ज्ञान दे रहे हैं।
जी।
ये एक एटॉमिक एनर्जी है क्या चीज़? कहते हैं अणुबाम। तो अणु क्या है? बिंदु है ना।
जी।
तो ऐसे ही जैसे साइंस की शक्ति एटॉमिक एनर्जी इतना बड़ा विनाश कर देती है, ऐसे ही जब आत्मिक स्थिति में हम स्थित रहते हैं तो नई दुनिया की स्थापना हो जाती है।
बिल्कुल।
और आत्मिक स्थिति में स्थित होकर के बिंदु बन करके ही हम अंत में वापस घर जाएंगे।
हम्म।
और जब सृष्टि का आदि होगा, फिर सतयुग का प्रारंभ होगा, तो बिंदु ही अपने घर से उतर करके फिर ये शरीर धारण करेगी।
हम्म।
तो आदि भी बिंदु, लास्ट में अंत में भी बिंदु, और विनाश भी बिंदु, स्थापना भी बिंदु। तो अब बिंदु रूप बाप हम सबको बिंदु बना करके वापस घर ले जाना चाहता है, इसलिए कहता है सारे विस्तार को बिंदु में समा लो।
जी। परमात्मा कहते हैं कि भक्ति में तो लंबा चौड़ा आकार याद करते, बुद्धि में भावना द्वारा चित्र बनाते, तब भक्ति सिद्ध होती। यहाँ तो नॉलेज द्वारा सिर्फ क्या सामने रखते, बिंदु। इसी बिंदु की स्मृति द्वारा स्वयं ही सिद्धि स्वरूप बन जाते।
भक्ति मार्ग के अंदर अगर बिंदु की पूजना चाहें तो कैसे पूजेंगे? परमात्मा का रूप बिंदु है और भक्तों ने यादगार में भी बिंदु बनाई है, लेकिन एक बड़ा लिंगाकार रूप, आकार रूप उसका पहले बनाया और आकार रूप बना करके उसके बीच में भी एक बिंदु लगाई।
जी। जी।
जब शिवलिंग बनाते हैं, चाहे जितना बड़ा शिवलिंग बना लें, लेकिन तीन रेखाएं और उसके नीचे एक बहुत छोटी बिंदु दिखाते हैं।
जी।
तो बिंदु रूप परमात्मा और उसके तीन कर्तव्य तीन रेखाओं के रूप में दिखाए।
हम्म। जी।
लेकिन परमात्मा कहते हैं भावना के आधार से वो बड़े बड़े लिंग बनाते हैं, बड़े बड़ी मूर्तियां बना करके पूजा करते हैं।
बिल्कुल।
तो भक्ति के अंदर विस्तार है, लेकिन ज्ञान में सार है बिंदु। जब तक हम आत्मिक स्थिति में बिंदु रूप में स्थित नहीं होंगे तब तक हम सहज योगी नहीं बन सकते। ज्ञान है, समझ है, तो इसलिए विस्तार नहीं है हमारे पास। हम ज्ञान स्वरूप बन करके परमात्मा को भी उसी रूप में देखते हैं और खुद भी उसी स्वरूप में स्थित होते हैं।
जी।
तो जब बिंदु बन करके बिंदु को याद करते हैं, परमात्मा बिंदु की सब शक्तियों को हम ग्रहण कर सकते हैं।
हम्म।
या वहाँ भावना है, यहाँ ज्ञान है, समझ है।
परमात्मा कहते हैं कि इसलिए सहज योगी बनो, बिंदु को जानो तो सदा सहज है। तो स्नेह का रिटर्न सहज साधन द्वारा सहज योगी भव। विस्तार में जाते तो मुश्किल में चले जाते हो, क्योंकि विस्तार में जाने से क्वेश्चन मार्क बहुत लग जाते हैं। इसलिए जैसे क्वेश्चन मार्क की मात्रा स्वयं ही टेढ़ी है, तो क्या क्या के क्वेश्चन मार्क के टेढ़े मार्ग पर चले जाते हो। बिंदु बन विस्तार में जाओ तो सार मिलेगा, बिंदु को भूल विस्तार में जाते हो तो जंगल में चले जाते हो जहां कोई सार नहीं।
कई बार हम लोग कई बातों को सुनते सुनते ज्ञान को भी बहुत जगह से बहुत लोगों से जब हम सुनते हैं तो उसका बहुत बड़ा विस्तार दिखाई देता है, और विस्तार में जाने से फिर उठता है ऐसा कैसे हो सकता है, ये कौन करेगा, क्या होगा, तो कई प्रकार के प्रश्नों की हलचल आ जाती है।
जी। जी। जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं कि अगर तुम विस्तार में चले गए तो क्यों, क्या, कैसे की उलझन में फंस जाओगे।
हम्म।
ज्ञान तो सार है, बिंदु है, बिंदु बन करके बिंदु बाप को याद करना है।
जी।
तो इसलिए विस्तार में नहीं जाओ, लेकिन अपने सार स्वरूप में, ज्ञान स्वरूप में स्थित होकर के परमात्मा को याद करो।
जी।
तो किसी भी विस्तार में क्वेश्चन मार्क माना टेढ़ा, फुल स्टॉप माना सीधी बिंदु।
हम्म। जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं किसी भी प्रश्नों में उलझने की जरूरत नहीं है, विस्तार में नहीं जाओ। अगर जाना भी है तो बिंदु बन करके फिर विस्तार करो और फिर बिंदु बन जाओ।
परमात्मा कहते हैं कि बिंदु रूप में स्थित रहने वाले सारयुक्त, योगयुक्त, युक्ति युक्त स्वरूप का अनुभव करेंगे। उन्हों की स्मृति, बोल और कर्म सदा समर्थ होंगे। बिना बिंदु बनने के विस्तार में जाने वाले सदा क्यों क्या के व्यर्थ बोल और कर्म में समय और शक्तियां भी व्यर्थ गवाएंगे, क्योंकि जंगल से निकलना पड़ता है।
विस्तार में गए तो बहुत हलचल में आ जाएंगे ना, ऐसा कैसे बोला, इस कैसे कैसे हुआ होगा, कई प्रकार का जंगल है विस्तार।
जी। हाँ जी।
परमात्मा कहता है आप बिंदु बन करके फिर विस्तार में जाओ, फिर बिंदु बन जाओ, समेट लो, हलचल में नहीं आओ। नहीं तो कई प्रकार के क्वेश्चंस ज्ञान मार्ग में भी चलते चलते कई लोगों की मत्तियों का प्रभाव ऐसा पड़ जाता है जो क्वेश्चंस की जाल बन जाती है।
बिल्कुल।
कई लोग एक दूसरे से पूछते रहते हैं, ऐसे बाबा ने कैसे कहा, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, जैसे जंगल में चले गए, फिर मूंझ जाते हैं, ना इधर के रहते ना उधर के रहते।
हम्म। हम्म।
इसलिए कई बार परमात्मा कहता है बच्चे इस विस्तार में नहीं जाओ, जो कोई सुना रहा है उसको सुनो भले, लेकिन अंदर नहीं ग्रहण करो। अंदर तो परमात्मा ने एक ही शब्द बताया, बिंदु बन करके बिंदु को याद करो।
बिल्कुल।
क्यों विस्तार में जा रहे हो, जो क्वेश्चन मार्क की मात्राएं उठती जा रही हैं, ऐसा हुआ होगा, ऐसा हुआ होगा। कई लोग अपनी बुद्धि से विस्तार करते हैं और फिर विस्तार में जाते जाते कई बार उसमें उलझ जाते हैं, जंगल में जैसे फंस जाते हैं, फिर उससे निकलना मुश्किल होता है, मूंझ जाते हैं, फिर लोगों से प्रश्न पूछते रहते हैं, कहेंगे मुझे तो संशय होता है, निश्चय नहीं होता।
जी। हम्म। हम्म।
परमात्मा तो बड़ा अच्छा शब्द यूज करते हैं।
निश्चय बुद्धि विजयंती, संशय बुद्धि विनशयंती।
हम्म।
माना वो विनाश को प्राप्त कर लेते हैं, माना इस ज्ञान मार्ग से विमुख हो जाते हैं।
जी।
जो ज़्यादा विस्तार में जाते हैं, भटक जाते हैं, विमुख हो जाते हैं। इसलिए परमात्मा कहता है बच्चे विस्तार में अगर जाना भी है तो बिंदु बन करके जाओ, फिर बिंदु बन जाओ।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि बिंदु शब्द ही कमाल का शब्द है, जादू का शब्द है। बिंदु बनो और ऑर्डर करो तो सब तैयार है। संकल्प की ताली बजाओ और सब तैयार हो जाएगा। लेकिन बिंदु की ताली प्रकृति भी सुनेगी, सर्व कर्मेंद्रियां भी सुनेंगी और सर्व साथी भी सुनेंगे।
बिंदु माना आत्मा।
जी।
जब हम अपने आत्मिक स्वरूप में स्थित हो जाते हैं, अपने स्वरूप को हम पहचान लेते हैं, स्वरूप में टिक करके फिर हम कर्मेंद्रियों से कर्म कराते हैं तो कर्म इंद्रियां हमारे आर्डर में आ जाते हैं, क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं, कर्म इंद्रियां भी आर्डर में आ जाती, प्रकृति भी कहना मानती, क्योंकि आत्मा प्रकृति जीत बन जाती, कर्म इंद्रिय जीत बन जाती।
हाँ जी, बिल्कुल। हम्म।
बिंदु समझने से ही वो प्रकृति पर जीत प्राप्त कर सकती है, कर्म इंद्रियों पर जीत प्राप्त कर सकती है, क्योंकि आत्मा का स्वरूप बिंदु है। और उस बिंदु स्वरूप में माना अकाल तख्त पर जब बैठ करके फिर कर्म इंद्रियों से कर्म कराती है तो यह राजा आर्डर कर रहा है।
हम्म।
संकल्प की ताली बजाई, संकल्प उठाओ, कर्म इंद्रियां अपना कर्म करेंगी, आर्डर मानेंगी।
बिल्कुल।
लेकिन अगर हम सीट छोड़ करके फिर कोई आर्डर करेंगे तो कोई सुनेगा नहीं। तो परमात्मा कहता है विधि है, बिंदु बन करके फिर कर्म इंद्रियों से कर्म कराओ, फिर संकल्प की ताली बजाओ तो प्रकृति ये तत्व सभी सहयोग देंगे, लेकिन पहले अपने स्वरूप में स्थित होने का अभ्यास करो।
आगे परमात्मा टीचर्स के साथ बात कर रहे हैं। परमात्मा कहते हैं कि सेवाधारी अर्थात मास्टर सुखदाता, मास्टर शांतिदाता, मास्टर ज्ञानदाता, दाता सदा संपन्न मूर्त होते हैं। जैसे स्वयं होंगे वैसे औरों को बनाएंगे। अगर स्वयं में किसी भी शक्ति की कमी है तो औरों को भी सर्वशक्तिवान नहीं बना सकते हैं। रूहानी सेवाधारी अर्थात सर्वशक्तिवान, रूहानी सेवाधारी अर्थात एवर रेडी और Allround. Allround सेवाधारी ही सच्चे सेवाधारी हैं।
परमात्मा हम सब बच्चों को सच्चे सेवाधारी बनाना चाहते हैं और उसके लिए कहते हैं कि आप सभी अपने को पहले भरपूर करो।
जी।
अगर आप शांति के, सुख के भंडार होंगे तो दूसरों को शांति, शक्ति, सुख दे सकेंगे। अगर आपके पास ही नहीं तो सुखदाता कैसे बन सकेंगे? तो शिक्षक जो हैं, जो निमित्त हैं, जो दूसरों को ज्ञान सुनाने वाली आत्माएं हैं, उनको पहले अपने आप को फुल ज्ञान से, शक्तियों से भरपूर करना है और भरपूर होकर के फिर हम दूसरों को देंगे तो उनको प्राप्ति हो सकेगी। तो परमात्मा कहते हैं जो निमित्त हैं, शिक्षक हैं, उनको ऑलराउंडर बनना है, हर कार्य में, हर शक्ति में, हर गुण में संपन्न बनना है।
ऑलराउंडर बनना हर कार्य, चाहे मनसा का है, चाहे वाचा का है, चाहे कर्मणा का है, सब कुछ उनको आना चाहिए।
हाँ जी।
सब बातों में एवर रेडी, कोई भी सेवा मिले, कैसी भी सेवा सामने आए, हाँ जी, ऐसे नहीं मेरे कोई आता ही नहीं है, मैं सीखा ही नहीं है। तो परमात्मा कहता है उसको ऑलराउंडर कैसे कहेंगे?
बिल्कुल।
और ऑलराउंडर जो है वो एवर रेडी हो जाएगा, क्योंकि उसको सब पता है मुझे क्या करना है। चाहे उसको रोटी बनाने का काम दो, चाहे उसको भाषण करने का काम दो, चाहे झाड़ू लगाने का काम दो, चाहे कोर्स कराने का काम दो, हर कार्य में ऑलराउंडर है वो।
हम्म।
तो परमात्मा अपने बच्चों को कहते हैं एवर रेडी वही रह सकते हैं जो मेरे बच्चे ऑलराउंडर हैं। तो शिक्षक को सिर्फ ज्ञान नहीं सुनाना है, लेकिन हर चीज़ में ऑलराउंडर रहना है।
हम्म। बिल्कुल। तो सब परमात्मा कहते हैं कि जो ज़्यादा कार्य का बोझ उठाते हैं, वो बोझ के कारण निर्णय शक्ति काम नहीं कर सकती है, इसलिए सफलता में फ़र्क पड़ जाता है। कार्य करने के पहले सदा स्वयं डबल लाइट, वायुमंडल भी लाइट, स्वयं भी लाइट, साथी भी, सब लाइट, तो लाइट हाउस का कार्य हो ही जाता है।
कई बार हमारे पास जब बहुत सेवाएं होती हैं तो उन सेवाओं को सोच सोच करके हम समझते हैं हमारे पास बहुत बोझ है।
जी। हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं अगर जब बोझ लेकर के कोई काम करोगे तो बुद्धि ठीक निर्णय नहीं करेगी, वो थक जाएगी।
जी।
थकी हुई बुद्धि कभी भी ठीक निर्णय नहीं ले सकती।
हम्म।
इसलिए पहले डबल लाइट बनो, जो भी कार्य हैं सब बाबा के हैं, कराने वाला वो है, उसको अर्पित करो और खुद हल्के हो जाओ। जब आप डबल लाइट हो जाएंगे तो कितने भी कार्य हैं बहुत सहज हो जाएंगे कि बुद्धि ठीक समय पर ठीक काम करेगी। अगर किसी की बुद्धि ठीक समय पर निर्णय देती है तो कोई भी कार्य आता है तो एक साथ कई कार्य किए जा सकते हैं।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कह रहे हैं अपनी निर्णय शक्ति को बढ़ाने के लिए कितनी भी जवाबदारियां आपके पास हैं, कितने भी कार्य हैं, उनको करते हुए भी अपने आप को डबल लाइट रखो। ये कराने वाला परमात्मा है, ये हुआ पड़ा है, हो जाएगा।
जी।
जब ऐसी भावना रहती है ना तो उसका बोझ नहीं अनुभव होता। परमात्मा कराने वाला है, मैं आत्मा निमित्त हूँ, वो करा लेगा अच्छे से अच्छा। तो बुद्धि थकती नहीं है, बुद्धि समय पर ठीक निर्णय लेती है और ठीक निर्णय लेने से फटाफट कार्य हो जाते हैं।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम तीन बिंदुओं का तिलक लगाएं और बिंदी के महत्व को समझकर सर्व सिद्धियां प्राप्त करें। तो सब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि सहज योगी बनने का व सदा सर्व प्राप्ति स्वरूप बनने का साधन है सिर्फ एक बिंदु स्वरूप की स्मृति में रहना। परमात्मा ने कहा कि बिंदु रूप की स्मृति में रहने वाले सदा सारयुक्त, योगयुक्त व युक्ति युक्त रहते हैं। उनके संकल्प, बोल और कर्म सदा समर्थ होते हैं। परमात्मा ने कहा कि सेवा में सफलता प्राप्त करने के लिए हमें स्वयं डबल लाइट रहकर अपने साथियों व वायुमंडल को भी सदा लाइट रखना है।
दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, बिंदु का महत्व। सहजयोगी बनाता है बिंदु, विस्तार को सार में समाता है बिंदु, साइलेंस की शक्ति से तीनों लोकों तक पहुंचाता है बिंदु, आत्मिक एनर्जी है बिंदु, सारयुक्त योगयुक्त युक्तियुक्त स्वरूप का अनुभवी बनाता है बिंदु, स्थापना और विनाश की एनर्जी भी है बिंदु। Allround सेवाधारी ही सच्चे सेवाधारी हैं। बड़ों का एक्स्ट्रा समय नहीं लेना है। संतुष्ट रहने और संतुष्ट करने की विधि है संपन्न और दाता बनना।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।